हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएंगे सोन पापडी रोल। तो सोन पापडी रोल हलवाई कैसे बनाते हैं हम आज आपको बना के दिखाते हैं। आप भी अपने घर में छोटी क्वांटिटी में बना सकते हो। तो उसके लिए हमने ये डोंगा लिया है और डोंगे में एक कप हमने मैदा ऐड किया है। ये वज़न में डेढ़ सौ ग्राम मैदा है और थोड़ा सा हमने बारीक बेसन पचास ग्राम तक ऐड किया है। दोनों मिक्स करके डोंगे में अलग रख दिया है। उसके बाद में ये दूसरा डोंगा लिया है, इसमें हम शुगर ऐड करेंगे। शुगर हमने तीन सौ ग्राम ऐड किया है। ये तीन सौ ग्राम हमने शुगर ऐड कर दिया है। ये अलग रखते हैं। तो पहले हम मैदा और बेसन को भूनते हैं। गैस ऑन करके ये फ्राई पान रखा है, पैन रखा ऊपर। उसके बाद हम तीन टेबल स्पून इसमें हम घी ऐड करेंगे। घी गर्म हो जाने के बाद हम इसमें मैदा बेसन ऐड कर देते हैं और इसको हम कम फ्लेम में दस मिनट तक भूनेंगे। बिल्कुल सूखा भूनना होता है, इसमें ज़्यादा घी नहीं ऐड करना होता है। इसको कम से कम हम दस मिनट तक कम फ्लेम पे इसको भूनते रहें, जिससे इससे कच्चापन भी ख़त्म हो जाए और इसमें जब ये सुगंध आने लगता है भूनने की, अच्छा सुगंध आने लगता है जब ये भून जाता है तो इसको सूखा बिल्कुल हम दस मिनट तक इस तरह भून के तैयार करेंगे। मैदा अच्छी तरह भून जाए, बेसन अच्छी तरह भून जाए, जिससे सुगंध आने लगता है और सुगंध से जब ये तैयार हो जाता है तो इसको हम उतार लेते हैं। तो ये अच्छी तरह हमारा ये दस मिनट तक हो चले हैं। अब ये हमारा तैयार हो गया है। ये देखिए बिल्कुल तैयार है ये। अब इसको हम तो गैस से नीचे उतार देते हैं। उसके बाद में हम इसको परात में ऐड कर देंगे। ये हमने परात में ऐड कर दिया। इससे ठंडा हो, इस परात में ठंडा होता रहेगा। इसको ठंडा करना होता है तो ये हम ठंडा कर लेंगे परात में। परात में फैला देते हैं। उसके बाद में ये ठंडा होता रहेगा। उसके बाद इसके बाद हम चाशनी बनाते हैं। गैस आना ऑन करके हमने ये पतीला लिया है। पतीले में जो हैंडल लगा है ये चाय वाला पतीला है। इसमें हमने पानी पचहत्तर एम एल तक पानी ऐड कर दिया है और ये शुगर हमारा तीन सौ ग्राम है, इसमें ऐड कर दिया। इसमें पानी उतना डालना होता है जितना ये बस खाली शुगर मेल्ट हो जाए। शुगर मेल्ट हो गया है। उसके बाद में ये उबाला आ चुका है।
ये देखिए बिल्कुल उबल रहा है। इसमें हम एक टेबल स्पून इसमें हम लगाएंगे नींबू का रस, लाइमन जूस। तो लाइमन जूस हमने एक चम्मच ऐड किया है। अब इसको पकने देते हैं। उसके बाद में इसमें हमने जिसमें चाशनी हमने पलटना है, ये चाशनी हम इसमें जब तैयार हो जाएगी तो इस इस नास्टिक पैन में पलट देंगे, जिसमें हम ठंडा करेंगे। इसमें हम तेल से ग्रीस कर देते हैं। उसके बाद में ये हमारा जो है चाशनी गाढ़ी हो रही है। जब ये पूरी पूरी गाढ़ी हो जाती है तो ये देखो पहले अभी इतना गाढ़ी नहीं हुई, हम आपको दिखाते हैं। ये पानी में ऐड करके हम देखते हैं तो ये नीचे बैठ जाती है। उसके बाद ये इसको निकालने पे देखिए ये थोड़ी थोड़ी गाढ़ी हुई है, इसको हम निकालते हैं। ये देखिए ये थोड़ी थोड़ी गाढ़ी हुई है, बिल्कुल पानी में मेल्ट हो जाएगी। ये देखिए पानी में मेल्ट हो जाती है। तो इस तरीके चाशनी हमें नहीं चाहिए। अब हम दूसरी बार आपको चेक करके दिखाते हैं। उसके बाद हम ये दूसरी बार हम आपको चाशनी निकालते हैं पानी में। तो ये हम दूसरी बार निकालते हैं, ये बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है और कड़ाकी जो चाशनी बन चुकी है। ये तार से डबल तार वाली बनी, ये देखिए तुरंत इसमें जम गई ये, और ये टूट जाती है तुरंत, ये कड़ाक से टूट जाती है। ये देखिए बिल्कुल चूरा हो जाता है, ये जम गई है चाशनी बिल्कुल। ये ये देखिए बिल्कुल चूरा हो जाता है। इस तरह की चाशनी चाहिए। अब ये कड़ाकी हो गई है। अब हम क्या करेंगे, हम आपको दूसरी बार भी दिखाते हैं हाथ से। ये इस तरह के सब कोई नहीं देख सकता, केवल हलवाई देख सकते हैं। ये हाथों पे ऐसे रख के अंगुल पे इसको दबा दिया, उसके बाद में ये फ्लैट हो गया। उसके बाद में इसको इस तरह तोड़ के दिखाते हैं, ये कड़ाक से टूट जाती है। ये देखिए ये बिल्कुल कड़ाक से टूट गई। अब हमारी चाशनी बिल्कुल तैयार है और थोड़ा सा ब्राउन रंग की भी हो गई है। अब इसको हम नास्टिक पैन में पलट देंगे जिसमें हमने तेल ग्रीस किया था। तो ये हमने नास्टिक में पलट दिया। अब इसको ठंडा करेंगे, इसमें हम देर तक ठंडा करेंगे। जब तक ये ठंडा नहीं हो जाता है तब तक हम अपने उसमें मैदे में ऐड नहीं करेंगे। जो मैदा हमने भून के रखा है उसमें हम ऐड करेंगे, लेकिन ये ठंडा करने के बाद ये बिल्कुल थोड़ा सा जब ठंडा हो जाए तब उसमें हम लच्छा से खींच के तैयार करेंगे। तो ये इसको पहले हम चाशनी को ठंडा करेंगे। नींबू लगाने से यही होता है कि ये चाशनी में दाने नहीं पड़ते, खलरते नहीं, बिल्कुल ये तार वाली चाशनी बन जाती है। तार इसकी खींचती जाए खींचती जाइए और लंबी तार बन जाती है इसकी। नींबू इसी से लगाया जाता है। सत नींबू भी लगा सकते हो जो मार्केट में एसिड के हिसाब से मिलता है, और ये आम देसी नींबू भी लगा सकते हो। तो ये देखिए बिल्कुल ठंडा करके जम जाता है। ये देखिए हाथ से गर्म बहुत होता है, इतना पकड़ा नहीं जाता है चाशनी। तो ये देखिए बिल्कुल हम ठंडा कर लेंगे इस तरह।
ठंडा करने के बाद ये देखिए, तब हम मैदे में ऐड करते हैं। पहले हम बिल्कुल ठंडा कर लेते हैं इसको। तो ये ठंडा करके हमने तैयार कर दिया है। और इसको पहले चाशनी को हमें बिल्कुल इस तरह हम एक दूसरे के ऊपर परत जैसा बिल्कुल खींचेंगे। तो ये दे हम इसके फट्टे के ऊपर उठा के रख लिया है। अब इसको परत जैसा हम खींचते रहेंगे, जो चाशनी हमारी और साफ़ बन जाएगी और इसमें लर भी अच्छा बनेंगे। और जो मैदा होता है ये अब्जॉर्ब कर लेता है जब ये थोड़ी चाशनी खींची होती है। ये देखिए बिल्कुल ये इस तरह खींचते रहेंगे, एक दूसरे के ऊपर उठा के रख दें। ये थोड़ी गर्म है इसलिए इतना नहीं किया जाता। ये देखिए इस तरह उठा के एक दूसरे के ऊपर लर उठा के, जिससे ये चाशनी अच्छी तरह खींची जाती है और खींचने से लर भी बढ़िया बनती है और मैदा भी अब्जॉर्ब करता है जो हमने भून के रखा है। तो पहले इस तरह हम खींच खींच के तैयार कर लेंगे चाशनी। ये गर्म होती है, इतना हाथ भी नहीं लगाया जाता, एक कुंडी से खींचा जाता है। बड़ी क्वांटिटी में चार पांच आदमी बैठ के इसको खींचते हैं, तो इसको अकेले करना बहुत कठिन काम है। तो ये देखिए इस तरह हम खींच खींच के एक दूसरे के ऊपर परत करते रहेंगे, जिससे चाशनी बिल्कुल ये लर वाली और बढ़िया बन जाती है और चाशनी ने पूरी अच्छी तरह सफाई भी आ जाता है। ये देखिए जितनी लर हम करेंगे उतनी ये साफ़ होती जाती है। इस तरह हम सफाई से बिल्कुल हम करते रहेंगे। इस प्रोसेस हम थोड़ी देर तक कर लेंगे, उसके बाद में हम फिर मैदे में ऐड करेंगे। तो ये हम पहले अच्छी तरह इसको हमने करके तैयार कर दिया है। उसके बाद में इसको गोल सा बना लेते हैं और बीच में जगह बना लेते हैं, जिससे हमें खींचने में आसानी पड़ती है। एक दूसरे से मुंह जॉइंट कर देते हैं और गोल आकार का हमने बना लिया। अब इसको उठाते हैं और मैदे में ऐड करते हैं। परात में हमने जो मैदा रखा है भून के, इसमें ऐड कर देते हैं। अब इसको एक दूसरे मोड़ के परत एक दूसरे के ऊपर इस तरह हम डालते हैं और खींच देते हैं। ये देखिए इस तरह हम रोल करके और इस तरह हम एक दूसरे के ऊपर जितनी लर हमारी बनती जाती है, जितनी तरह जितनी बार हम इसको खींचेंगे उतनी हमारी लर बनती जाती है। ये बिल्कुल अच्छी तरह जो है हमारे सोहन पापड़ी की लरें बनती जाती हैं। ये देखिए ये लच्छा लच्छा सोहन पापड़ी है। ये देखिए इस तरह हम घुमा घुमा के परत इसके ऊपर करते जाते हैं। उसके ऊपर जो है मैदा हम ऐड करते रहते हैं और अच्छी तरह खींचते रहते हैं, जिससे ये देखिए एक दो इसे घुमा घुमा के और उसके ऊपर परतें करते रहते हैं और ये अच्छी तरह खींची जाती हैं। ये गर्म बहुत होता है, अकेले अकेले करना कठिन भी बहुत है। यहाँ तो सब कोई कर लेता है, जो काम करता है कर लेता है, जो घर में बनाता है तो उसके लिए दिक्कत वाली बात है इस इस चाशनी से। तो ये इस तरह हम एक दूसरे के ऊपर हम मोड़ के और क्या नाम है इसकी लरें खींच देते हैं। ये देखिए, इस तरह रोल करके गोल आकार करके एक दूसरे के ऊपर कर देते हैं। और जितनी बार हम करेंगे लरें ज़्यादा बनती जाती हैं और मैदा भी अब्जॉर्ब करता रहता है इस तरह। ये दिए गोल गोल आकार बना के एक दूसरे के ऊपर परत कर देते हैं और ये इस तरह खींच देते हैं। जितने परतें हम ज़्यादा खींचेंगे उतनी बढ़िया हमारी सोहन पापड़ी बनेगी। और इसको जल्दी खींचना होता है, अगर आप ज़्यादा देर लगाओगे तो ये हमारी चाशनी जो है ठंडी होती जाती है, उतनी ज़्यादा ज़ोर लगती है और उतनी ज़्यादा फिर टूटने लगती है जब ठंडा हो जाता है। इसलिए इसको जल्दी करना होता है, जब तक ये गर्म होती है तब तक खींची जाती है। अगर जब ये ठंडी हो गई तो इसको खींचना भी नहीं पड़ता है क्योंकि ये टूटने लगती है। तो ये जब तक गर्म है अच्छी तरह हम खींच करके इसकी लरें पूरी बरकरार बना देते हैं। अच्छी तरह सारी लरें बिल्कुल ये बाल जैसा बन जाता है। मैदा ऐड करते रहते हैं जो भून के रखा है इसके ऊपर, और मैदा भी अब्जॉर्ब करता रहता है। जितनी लरें बनती जाती हैं उतना ये मैदा अच्छी तरह, ये देखिए कितना बिल्कुल बाल जैसा बनता जाता है। इसके ऊपर हम ये मैदा ऐड करते रहते हैं और ये अपना अब्जॉर्ब करते रहते हैं। तो इस तरह हम जो है सोफन सोहन पापड़ी के लच्छे बनते हैं और बाल जैसे, बिल्कुल बाल जैसे होते हैं वो ऐसे बन जाते हैं। ये देखिए इस तरह हम रोल करके ऊपर परतें डाल देते हैं, उसके बाद खींच देते हैं। अच्छी तरह ये बिल्कुल बाल जैसा बन के तैयार हो जाता है। अब ये सारा मैदा अब्जॉर्ब कर चुका है, थोड़ा बहुत रह गया है, वो भी सारा अब्जॉर्ब कर लेगा। ये हमारी शुगर 300 ग्राम थी और मैदा बेसन हमारा 200 ग्राम था। तो ये देखिए सब हमने बिल्कुल अब्जॉर्ब करके और ये तैयार कर लिया है। देखिए कितनी बाल जैसी हमारी सारी परतें बिल्कुल बाल जैसी ये सोन पापड़ी तैयार हो गई है। ये देखिए इसको इस तरह हिला देते हैं, उसके बाद में यहाँ रख लेते हैं। उसके लिए एक कटोरी आती है, स्टील की हो या कोई आप डिस्पोजर वाली कोली कटोरी ले सकते हैं, इस तरह स्टील की होती है। इसमें हम इसमें हम जो है ये लच्छे उठा के इस तरह झाड़ के इसके बीच में ऐड कर देते हैं। ये देखिए, और दबा देते हैं। नीचे हमने पिस्ता बादाम और इलायची दाना ऐड कर दिया है कटोरी में। उसके बाद में ऊपर से इस तरह हम दबा के प्लेन गया। अब ये बिल्कुल ये ये देखिए इस तरह के पेड़े जैसे बन जाते हैं। तो इस तरह हम दूसरा भी तैयार कर लेंगे। ये देखिए दूसरा भी हमने इस तरह ही तैयार कर लिया है। तो ये दो पीसेज हमने तैयार कर दिए। तीसरा हम बिल्कुल रोल करके दिखा दें। इस तरह ये लच्छेदार गोल सा रोल में इस तरह हम कटोरी में डालेंगे। ये देखिए इस तरह लच्छा पूरा इस तरह गोल करके डाल देते हैं।
इसमें अच्छी तरह जो है इस तरह भर देते हैं। ये भी मुलायम है, जब तक ये गर्म रहती है तब तक ये मुलायम रहती है, जब ये बिल्कुल ठंडी हो गई तो ये टूट जाती है। तो उसके बाद में ये देखिए इसको हम खींच के जितना आता है कटोरी में उसमें ऐड कर देते हैं। उसके बाद में ये देखिए प्लेन करके तैयार कर दिया दबा के। उसके बाद में अगर निकालेंगे तो बिल्कुल ये रोल जैसे ही निकलेगा। ये देखिए बिल्कुल ये रोल है, एक दूसरे की ओर देखिए कितना लंबा सा ये पकड़ा हुआ है। इस तरह जब भी मर्जी आप निकालोगे तो इस तरह ही निकलेगा ये। तो इस तरह हम बना के तैयार कर लेते हैं अपने सभी जितने हमने सोन पापड़ी बना के तैयार किया, इस तरह हम पेड़े बना के तैयार कर लेंगे। उसके बाद ये हमारा सारा तैयार हो गया, प्लेट में जोड़ दिया है। ये ये दो पीसेज भी देखिए कितना बढ़िया हमारे जो है सोन पापड़ी रोल बन चुके हैं। इस तरह हम और भी जोड़ देंगे इसके प्लेट के ऊपर और सारा हम जोड़ के तैयार कर देंगे। हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए कितना बढ़िया हमारा बन चुका है। ये खोलिए तो बिल्कुल ये इस उसी तरह निकलता है। ये देखिए पीसेज जब हम खोलते हैं तो बिल्कुल अभी बाल की तरह सारा निकलता है। ये देखिए ये इतना जल्दी नहीं ये टूट के तैयार होता है। ये देखिए दोबारा भी हमने पेड़े तोड़ के इस तरह कर दिए है। देखिए उतना बड़ा फिर हमारा जो बन गया। ये देखिए हम टेस्ट करके दिखाते हैं। तो ये सोहन पापड़ी हमारी बहुत बेस्ट बन चुकी है। आप भी अपने घर में इस तरह बना सकते हो। आप हमारे चैनल पे जाइए, सोहन पापड़ी, बतीसा और क्या नाम है कराची हलवा, ये सब हमारे चैनल पे मौजूद है। छेने के आइटम मौजूद हैं।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.